बच्चों, आज संस्कृत की कक्षा में मैं सभी का स्वागत करती हूँ और आज हम लोग पाठ छः षष्ठः पाठ, जिसका नाम था समुद्र तटः, और इसमें हम लोग शुरू करेंगे आज अभ्यास प्रश्न। और इससे पहले वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था कि कितने भारत में समुद्र के तट हैं और उनकी क्या विशेषताएं हैं, और इसके बाद कहाँ पर जो है समुद्र का संगम होता है, समुद्रों का संगम होता है, और कहाँ पर चंद्रोदय और सूर्यास्त एक साथ देखा जा सकता है। तो इसके बारे में हम लोगों ने इस पाठ में अंतिम अनुच्छेद में पढ़ा था और आज हम लोग इस पाठ का अभ्यास में दिए गए प्रश्नों को का उत्तर जानेंगे। और इसमें सबसे पहला प्रश्न जो दिया हुआ है वह है उच्चारण करना, उच्च उच्चारणम कुरुत। तो इसमें जो है दिए गए शब्दों का शुद्ध उच्चारण करना है और सभी विद्यार्थी इसका अभ्यास करेंगे, उसको शुद्ध तरीके से पढ़ने का अभ्यास करेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न हम लोग शुरू करते हैं। किताब में सभी बच्चे निकाल लेंगे। रुचिरा प्रथम भाग का पेज नंबर यहाँ पर दिया हुआ है थर्टी सेवन, सैंतीस, और इसमें जो है अभ्यास शीर्षक के अंतर्गत सबसे पहला प्रश्न दिया है उच्चारणम कुरुत, उच्चारण करो। तो बच्चों सबसे पहले हम लोग इन शब्दों का उच्चारण करेंगे। तो सबसे पहला शब्द दिया हुआ है यहाँ पर तरंगैः, तरंगैः जिसका अर्थ होता है लहरें। और फिर है मत्स्य जीविनः, मत्स्य जीविनः। और फिर है विदेशी पर्यटकेभ्यः, विदेशी पर्यटकेभ्यः यानी कि विदेशी पर्यटक अर्थात घूमने वाले, जो दूसरे देश से हमारे देश आते हैं घूमने के लिए, तो उन्हें विदेशी पर्यटक कहा जाता है। और संगमः, संगम कहते हैं मिलन को, जहाँ पर कि समुद्रों का संगम होता है। तो इसके बाद है तिसृषु, तिसृषु मतलब तीनों। और वैदेशिक व्यापाराय, वैदेशिक व्यापाराय विदेशी व्यापार के लिए, वैदेशिक व्यापाराय। और फिर है प्राय द्वीपः, प्राय द्वीपः। और फिर है बंगोपसागरः, बंगोपसागरः। और फिर है चंद्रोदयः, चंद्रमा का उदय अर्थात चंद्रोदयः। तो ये शब्द हैं यहाँ पर जिसका शुद्ध उच्चारण करना है और सभी विद्यार्थी इसका अभ्यास करेंगे। और अब हम लोग देखेंगे प्रश्न दो में क्या पूछा गया है। यहाँ पर इस पाठ पर आधारित प्रश्न पूछे गए हैं जिसका उत्तर हमें वाक्य में देना है।
जैसे कि दूसरे लैंग्वेज में सभी बच्चे क्वेश्चन का आंसर देते हैं वाक्य में, वैसे ही यहाँ पर दिए गए प्रश्नों का उत्तर वाक्य में लिखना है। तो सबसे पहला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि उसमें क्या लिखा है। तो सबसे पहले प्रश्न में लिखा है कि जनाह काभिः। जनाह, जनाह मतलब लोग, काभिः मतलब किससे, जल विहारम कुर्वन्ति, जल विहार कुर्वन्ति मतलब करते हैं। करोति एक वचन में होता है और कुरुतः द्विवचन में होता है और कुर्वन्ति बहुवचन में होता है। सह करोति, तौ कुरुतः और ते कुर्वन्ति, तो बहुवचन के लिए कुर्वन्ति शब्द का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया है प्रश्न में कि जनाह काभिः, लोग किससे जल विहारम कुर्वन्ति, जल में घूमते हैं किस पर बैठकर और जल विहार करते हैं, ये पूछा गया है। काभी मतलब किस चीज़ से। तो यहाँ पे प्रश्न का उत्तर जो है वो इसी से शुरू होगा। तो यहाँ पे पहला प्रश्न, दूसरे प्रश्न का पहला है कि जनाह, यहाँ पर लिखा हुआ है जनाह, जनाह नौकाभिः। नौकाभि का अर्थ है नाव से। जनाह मतलब लोग, नौकाभिः ये प्रश्न में ही लिखा हुआ है। ये जनाह शब्द जो है वो प्रश्न में शुरुआत है और प्रश्न से ही हमें यहाँ पे शुरू करना है। जनाह और काभिः की जगह पे, काभी जो है वो प्रश्नवाचक पद है, तो काभी की जगह पे हमें लिखना है नौकाभिः, अर्थात नाव से, यानी कि ये बहुवचन का प्रयोग है नौका शब्द में। नौका शब्द से जो है ये शब्द रूप बना है नौकाभिः, यानी कि नाव से जल विहारम कुर्वन्ति, जल विहार कुर्वन्ति मतलब करते हैं। तो इस तरह से दूसरे प्रश्न के पहले का आंसर हो गया कि जनाह नौकाभिः जल विहारम कुर्वन्ति। और अब हम लोग दूसरा प्रश्न समझेंगे कि दूसरे प्रश्न में क्या पूछा गया है। तो दूसरे प्रश्न में पूछा गया है कि भारतस्य दीर्घतमः समुद्र तटः कः। भारतस्य, यहाँ पे षष्ठी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है भारत शब्द से, और भारत अकारांत पुल्लिंग शब्द है। और इसमें षष्ठी विभक्ति में जैसे बालक शब्द से बालकस्य बनता है, यहाँ भारत शब्द से भारतस्य बना हुआ है। भारतस्य का प्रयोग यहाँ हुआ है। भारतस्य यानी कि भारत का, और षष्ठी विभक्ति संबंध कारक होता है, का, के, की के अर्थ में इसका प्रयोग होता है। तो भारतस्य यानी कि भारत का दीर्घतमः, दीर्घतमः का अर्थ होता है सबसे बड़ा।
भारत का दीर्घतमः यानी सबसे बड़ा समुद्र तटः कः, समुद्र तट कौन सा है? कह मतलब कौन सा है? तो भारतस्य जैसा कि पाठ में आया हुआ है, द्वितीय अनुच्छेद में इसका वर्णन किया हुआ है, तो यहाँ पर पूछा गया है कि दीर्घतमः, दीर्घतमः का अर्थ होता है सबसे बड़ा। तो चेन्नई नगरस्य इसका उत्तर है। यहाँ पे हम प्रश्न से शुरुआत नहीं करेंगे, यहाँ पर हम लोग उत्तर की शुरुआत जो इसका कह यानी कि कौन सा तट सबसे बड़ा है ये हमें बताना है। भारत का कौन सा समुद्र तट सबसे बड़ा है? दीर्घतमः, दीर्घतमः का अर्थ होता है सबसे बड़ा। तो यहाँ हम बताएंगे कि सबसे पहले हम उत्तर जो कह का उत्तर है कि चेन्नई नगरस्य मेरीना तटः, द्वितीय अनुच्छेद में इसका वर्णन भी आया है कि चेन्नई नगरस्य मेरीना तटः, ये नाम है, ये नगर का नाम है, ये समुद्र के तट का नाम है। मेरीना तटः भारतस्य, भारत का दीर्घतमः सबसे बड़ा समुद्र तटः समुद्र का तट अस्ति मतलब है। यहाँ पर एक समुद्र के किनारे की बात हो रही है, एक समुद्र तट की बात हो रही है और इसीलिए यहाँ पर अस्ति का प्रयोग किए हैं। अस्ति का अर्थ होता है है। एक वचन में अस्ति का प्रयोग होता है, द्विवचन में अस्तः का प्रयोग होता है और बहुवचन में संति का प्रयोग होता है। तो यहाँ पर एक समुद्र तट का नाम लिखे हैं, इसीलिए यहाँ पर अस्ति का प्रयोग किए हैं कि चेन्नई नगर का मेरीना तटः भारतस्य दीर्घतमः समुद्र तटः अस्ति। और अब हम लोग दूसरे का, दूसरे प्रश्न का ग देखेंगे, जिसमें कि प्रश्न दिया हुआ है। पहले प्रश्न को समझना है कि प्रश्न में क्या पूछा है। तो इसमें पूछा है कि जनाः कुत्र स्वैरं विहरन्ति, जनाः कुत्र स्वैरं विहरन्ति। जनाः मतलब लोग और कुत्र मतलब कहाँ। जनाः मतलब लोग, कुत्र मतलब कहाँ, स्वैरम मतलब बिना रोक टोक के, बिना किसी रुकावट, बिना किसी बाधा के, बिना रोक टोक के विहरंती घूमते हैं। तो ये वर्णन भी आया था द्वितीय अनुच्छेद में कि मुंबई नगरस्य, यहाँ पे मुंबई नगर के जुहू तटे, जुहू के तट पर जो है स्वैरम विहरंती। तो यहाँ पे हम लोग उत्तर लिखेंगे जनाह मतलब लोग, पूछा है कि कुत्र मतलब कहाँ, तो कहाँ का उत्तर है जुहू तटे।
जुहू तट पर स्वैरम विहरन्ति। तो इस प्रश्न के उत्तर में केवल एक शब्द याद रखना है, जुहू तटे, जो मुंबई नगर का है। तो मुंबई नगर से जुहू तटे स्वैरम विहरन्ति। जनाः जुहू तटे स्वैरम विहरन्ति। लोग जुहू के किनारे, जुहू के तट पर बिना रोक टोक के विहरंती मतलब घूमते हैं। और अब हम लोग घ वाला प्रश्न पढ़ेंगे कि घ में क्या पूछा गया है। और इसमें पूछा गया है कि बालकाः बालिकाभिः, बालकाः बालुकाभिः किम रचयन्ति। बालकाः मतलब लड़के, बालुकाभिः बालुओं से, किम रचयन्ति क्या बनाते हैं। तो बालकाः यहाँ पे वर्णन आया था पहले अनुच्छेद में कि बालकाः बालिकाः च बालुकाभिः बालुका गृहम रचयन्ति। तो यहाँ पे हम लोग शुरू करेंगे, यहाँ से प्रश्न से ही शुरुआत करेंगे इसकी। बालकाः बालुकाभिः, बालकाः ये बहुवचन का रूप है, बालक शब्द से बालकः बालकौ बालकाः बना है, प्रथमा विभक्ति का एक वचन का रूप, ये बहुवचन का रूप है। एक वचन में बनता है बालकः और द्विवचन में बनता है बालकौ और बहुवचन में बनता है बालकाः। तो यहाँ पे बालकाः बहुवचन का रूप है कि लड़के बालुका भी बालू से बालुका गृहम रचयन्ति, बालू का घर रचयन्ति मतलब बनाते हैं। तो इस तरह से घ का उत्तर जो है वो यहाँ पर ये बनेगा और इसकी शुरुआत प्रश्न से ही करना है। और इसमें शुरू में ये लिखा हुआ है बालकाः बालुकाभिः, बालुका यहाँ तक, और उसके बाद हमें उत्तर देना है। किम का, किम का मतलब होता है क्या, क्या रचयंती मतलब बनाते हैं, तो उसका उत्तर हो गया बालुका गृहम। तो यहाँ पे ये एक शब्द हम किम की जगह पर जोड़ देंगे। किम प्रश्नवाचक शब्द को हटाकर, पद को हटाकर वहाँ हम बालुका गृहम जोड़ देंगे तो हमारा उत्तर बन जाएगा। तो और इसी तरह से पहले वाले में नौका भी प्रश्नवाचक शब्द की जगह पे लिखना है और दूसरे वाले में उत्तर की शुरुआत करनी है इससे और बाद में प्रश्न से इसको लिखना है और अंत में अस्ति जोड़ना है। और घ में ये शुरुआत करनी है प्रश्न से बालकाः बालुकाभिः और ये किम की जगह लिखना है बालुका गृहम और रचयंती मतलब बनाते हैं। और अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे पांचवा प्रश्न। पांचवें प्रश्न में क्या पूछा गया है ये प्रश्न पहले हम लोग पढ़ लेंगे। और इसमें जो है लिखा है कि कोच्चि तटः, कोच्चि तटः ये नाम है, कोच्चि का किनारा, समुद्र का किनारा। केभ्यः, केभ्यः ज्ञायते, केभ्यः मतलब किस लिए, ज्ञायते मतलब जाना जाता है। ज्ञायते का ज्ञा धातु का अर्थ होता है जानना, तो ज्ञायते मतलब जाना जाता है। कोच्चि का तट किस लिए प्रसिद्ध है, ये अनुच्छेद में आया है उसके वर्णन में, जो समुद्र के किनारे की क्या सबका महत्व है, क्या विशेषता है। तो यहाँ पर कोच्चि तटः और उसके पाठ के अनुसार यहाँ पे कोच्चि तटः, ये प्रश्न से शुरुआत करेंगे हम लोग। कोच्चि तटः नारिकेल फलेभ्यः, यहाँ पे नारिकेल फलेभ्यः, नारियल के फल के लिए ज्ञायते, ज्ञायते मतलब जाना जाता है। तो कोच्चि तटः नारिकेल फलेभ्यः, नारियल के फल के लिए जाना जाता है, ज्ञायते मतलब जाना जाता है। और इस तरह से हम लोग प्रश्न दो का ये पांचों प्रश्न किए और सभी बच्चे इसे अपनी कॉपी में, संस्कृत की कॉपी में, उत्तर पुस्तिका में इसे पूरा करेंगे और आगे का भी प्रश्न पूरा करेंगे। तो अब हम लोग बढ़ते हैं प्रश्न तीन की ओर और, प्रश्न तीन में क्या दिया हुआ है ये हम लोग देखेंगे। तो प्रश्न तीन में कहा गया है कि मंजुषातः, मंजुषातः यानी कि मंजुषा से जो यहाँ पे बॉक्स बना हुआ है उसे मंजुषा कहते हैं और उसमें कई शब्द दिए हुए हैं। तो मंजुषातः, मंजुषा से पदानि चित्वा, पद चुनकर, और यहाँ पे पद लिखा हुआ है, ये जितने भी यहाँ पे प्रयोग हुए हैं ये सब पद हैं। जितने भी संस्कृत में वाक्य लिखे गए हैं, जितने भी संस्कृत के शब्द हैं वो सब पद हैं। तो यहाँ पे ये सब पद हैं। तो और यहाँ जो हम लोग तीसरे प्रश्न में पढ़ने जा रहे हैं, मंजुषातः पदानि चित्वा रिक्त स्थानानि पूर्यत, और रिक्त स्थानानि पूर्यत का अर्थ होता है खाली जगह भरो। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले बॉक्स में दिए गए शब्द को पढ़ेंगे, जिसमें दिया है बंगोपसागर यानी कि बंगोपसागर, और प्रायद्वीपः प्रायद्वीप, और पर्यटनाय पर्यटन के लिए, घूमने के लिए, क्रीड़ा यानी खेल, और संगमः यानी कि संगम, जहाँ पे कई चीज़ों का मिलन होता है वो संगम कहलाता है। तो अब यहाँ पे प्रश्न का वाक्य समझकर जो सही उत्तर होगा वो लिखा जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग अब करेंगे तीसरा प्रश्न। तो तीसरे प्रश्न में जो है वो इसमें भी पूरे जितने शब्द दिए हैं वो किसमें कौन सा सही शब्द आएगा ये हम वाक्य पढ़कर खोज सकते हैं। तो अब यहाँ पे हम लोग करने जा रहे हैं तीसरा प्रश्न। तो तीसरा प्रश्न रिक्त स्थान की पूर्ति करना है और इसमें जो है जो दिया है शब्द पद उसको हम लोग पढ़ लिए हैं और अब हम लोग वाक्य पढ़ेंगे। और वाक्य में जो पहला दिया हुआ है वह है कन्याकुमारी तटे, कन्याकुमारी के किनारे, त्रयाणाम सागराणाम, तीनों समुद्रों का, भवति होता है। तीनों समुद्रों का क्या होता है ये अंतिम अनुच्छेद में दिया गया है। तो वहाँ से हम लोग देखकर ये सम, इसको खोज लेंगे कि वहाँ पे दिया है कि एतेषां त्रयाणाम अपि सागराणां संगमः कन्याकुमारी तटे भवति। तो यहाँ पर संगमः शब्द आएगा। तो पहले में हम लोग लिखेंगे संगमः। तो संगमः शब्द जो है यहाँ पे आ जाएगा। पहले में मिलन होता है तीनों समुद्रों का। और ख है भारत देश, भारत देश इति कथ्यते, ये कहा जाता है। कथ्यते मतलब कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बंगोपसागर, ये तो समुद्र का नाम है। प्रायद्वीप, और प्रायद्वीप जो समुद्र से घिरा होता है। तो यहाँ पे भारत को प्रायद्वीपः इति कथ्यते, प्रायद्वीप ऐसा कहा जाता है। तो दूसरे में आ जाएगा प्रायद्वीपः। तो यहाँ पे हम लोग करेंगे प्रायद्वीपः। और अब हम लोग यहाँ पे तीसरा वाक्य पढ़ेंगे और तीसरे वाक्य में ये सब खाली जगह में भरा जाएगा। तो इस तरह से वाक्य पूरा हो जाएगा, भारत देशः प्रायद्वीपः इति कथ्यते, भारत देश को प्रायद्वीप कहा जाता है। अब हम लोग ग वाला प्रश्न पढ़ेंगे जिसमें लिखा है कि जनाः समुद्र तटम आगच्छन्ति, आते हैं। ये शुरुआत में ही लिखा था, प्रारंभ में ही इस पाठ में लिखा था। तो किस लिए आते हैं लोग? जनाः मतलब लोग, समुद्र तटम समुद्र के किनारे, आगच्छन्ति आते हैं। तो किस लिए आते हैं? पर्यटनाय। अगला शब्द यहाँ पे पर्यटनाय दिया हुआ है। तो पर्यटनाय का अर्थ होता है घूमने के लिए। तो यहाँ पे हम लोग पर्यटनाय शब्द भरेंगे ग में। पर्यटनाय घूमने के लिए, ये चतुर्थी विभक्ति का एक वचन का रूप है और ये संप्रदान कारक है घूमने के लिए। और अब है घ वाला हम लोग देखेंगे बालेभ्यः। बालेभ्यः का अर्थ होता है बच्चे।
बच्चों को रोचते अच्छा लगता है। बच्चों को क्या अच्छा लगता है? तो ये तो सभी अच्छे से समझ जाएंगे सभी बच्चे। क्रीड़ा, क्रीड़ा मतलब खेल। तो बच्चों को क्रीड़ा रोचते मतलब अच्छा लगता है। तो यहाँ पे हम लोग क्रीड़ा शब्द लिखेंगे। और अब हम लोग अंतिम वाक्य पढ़ते हैं और अंतिम वाक्य में ये लिखा हुआ है कि भारतस्य पूर्व दिशायाम, भारत के पूर्व दिशा में, भारतस्य पूर्व दिशायाम, भारत के पूर्व दिशा में अस्ति, अस्ति मतलब है, तो क्या है ये हम लोग अंतिम अनुच्छेद में खोज सकते हैं। तो पूर्व दिशायाम ये दूसरी पंक्ति में प्रयोग है इसका कि दक्षिण दिशायाम हिंद महासागरः, पूर्व दिशायाम, यहाँ पे पूर्व दिशायाम पूछा है तो हम लोग पूर्व दिशायाम का खोजेंगे। तो यहाँ लिखा हुआ है पूर्व दिशायाम बंगोपसागरः, तो यहाँ इसका दिया हुआ है, यहाँ पे विकल्प भी दिया है, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे बंगोपसागरः। तो इस तरह से बंगोपसागरः जो है यहाँ पे हम लोग उत्तर लिखेंगे। तो यहाँ पे ये पद लिखकर इस वाक्य को पूरा किया जाएगा, बंगोपसागरः। तो इस तरह से ये पांच वाक्य के पांच खाली जगह में इसको भरना है और पूरा वाक्य वैसे ही लिखना है। और जब भी प्रश्न पूछा जाता है कि रिक्त स्थानानि पूर्यत, दिए गए जो वाक्य हैं उसका खाली जगह भरो, तो इसका उत्तर लिखते समय वाक्य पूरा लिखना चाहिए और खाली जगह में शब्द को भरकर उसको अंडरलाइन कर देना चाहिए, जिससे कि वो पता चले कि खाली जगह में कौन सा शब्द लिखा गया है। अब हम लोग चौथा प्रश्न करेंगे, यथा योग्यम योजयत। यथा योग्यम योजयत का अर्थ है जो उचित है, यथा योग्यम, इसमें जो उचित है, योजयत मतलब उसको जोड़ो। तो पहले में यहाँ पे पांच पद लिखा हुआ है और इसको हम लोग अगले जो स्तंभ में दिया हुआ है पांच पद उससे मिलाएंगे कि किस पद के साथ किसको जोड़ना है। तो हम लोग पहले को वैसे का वैसे ही लिख लेंगे और दूसरे वाले में उसके आगे सही उत्तर लिखा जाएगा। तो इसमें यथा योग्यम योजयत में आ, हम लोग ये सभी बच्चे लिख लिए होंगे। तो प्रश्न चार का हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, ये हो जाएगा यहाँ पे।
प्रश्न चार, जिसमें कि हम लोग पूरा करेंगे जो पद लिखा हुआ है और इसको नंबर डाल लिए हैं इसके लिए। तो पहले लिखा हुआ है समुद्र तट, तो यहाँ पे समुद्र तट है और दूसरा शब्द है, दूसरा है क्रीडनकम, तो यहाँ क्रीडनकम, क्रीडनकम हो गया। अब इसको हम लोग सही पद से मिलाएंगे। और फिर है दुग्धम दीपकः विद्या, दुग्धम, दुग्धम दीपकः, दीपक मतलब दिया होता है, दीपकः, और लास्ट है विद्या, विद्या। अब हम लोग सबसे पहले का खोजेंगे समुद्र तटः। समुद्र तटः किस चीज़ के लिए होता है? तो यहाँ पे पर्यटनाय, यहाँ पे ज्ञानाय, ज्ञान के लिए तो समुद्र तट होगा नहीं, और समुद्र तट जो है वो ज्ञान के लिए नहीं होगा। और दूसरा है पोषणाय, पोषण के लिए अर्थात ताकत के लिए, शक्ति के लिए, उसके लिए भी नहीं है ये। प्रकाशाय, प्रकाश देने के लिए, सब में चतुर्थी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है। प्रकाशाय मतलब प्रकाश देने के लिए। और इसके बाद है पर्यटनाय, घूमने के लिए। तो पाठ में समुद्र तट के लिए यही प्रयोग किया गया है, पर्यटनाय, घूमने के लिए। तो यही यथा योग्य जो है वो योग्य पद जो है वो यही है, पर्यटनाय। तो इस पद को यहाँ पर इसके आगे लिख देना है। और सभी बच्चे परीक्षा में भी जब लिखते हैं उत्तर तो इसको पूरा लिखना चाहिए और इसके आगे सही उत्तर लिखना चाहिए। केवल एक लिख देने से या ये लिख देने से उत्तर पूरा नहीं होता है, वो अधूरा रहता है और पुनरावृत्ति करने में भी बच्चों को जो है वो छूट जाता है कि किस शब्द का हमने क्या लिखा है। तो ये आपके पास शब्द लिखा रहेगा प्रश्न वाला, तो इसके आगे आप मिला सकते हैं कि कौन सा उत्तर हमारा सही है, कौन सा गलत है। तो यहाँ पे क्रीडनकम, क्रीडनकम मतलब खिलौना होता है, और क्रीडनकम जो है वो किसके लिए होता है, यहाँ पे संप्रदान कारक का प्रयोग है। तो किसके लिए खिलौना किस लिए होता है, तो खेलनाय, यहाँ पे एक शब्द हम लोग छोड़ दिए थे, खेलनाय, खेलने के लिए। तो खिलौना खेलने के लिए होता है, ये उचित पद है। तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे खेलनाय, खिलौना क्रीडनकम खेलनाय, खिलौना खेलने के लिए। दुग्धम, अब दुग्धम, दुग्ध, दूध किस लिए होता है, ताकत के लिए होता है, शक्ति के लिए होता है। तो यहाँ पे हम लोग पोषणाय, यहाँ पे पोषणाय शब्द हम लोग पहले इसका अर्थ देखे थे, पोषणाय, पोषण के लिए।
और अब हम लोग दीपक, दीपक यानी दिया से हमें क्या मिलता है, किस लिए होता है? प्रकाशाय, प्रकाश के लिए। इन सब में चतुर्थी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है, प्रकाशाय। तो ये शब्द पढ़कर ही समझ में आ जा रहा है कि ये किसका उचित पद हो सकता है। विद्या, विद्या शब्द सभी जानते हैं और विद्या ज्ञान के लिए होता है, तो यहाँ पे विकल्प भी दिया हुआ है ज्ञानाय, तो हम इसका उचित पद यहाँ जोड़ेंगे ज्ञानाय, ज्ञान के लिए। तो इस तरह से हम लोग चौथे प्रश्न का यहाँ पर सही पद मिलाए इन सबसे। और अब हम लोग इसके आगे सभी बच्चे इसे लिख लेंगे। और इसके आगे अब हम लोग पांचवा प्रश्न देखेंगे, जिसमें लिखा है कि तृतीया तृतीया विभक्ति प्रयोगेण, तृतीया विभक्ति का प्रयोग करके, प्रयोगेण यानी कि प्रयोग से रिक्त स्थानानि पूर्यत, खाली जगह भरें। तो तृतीया विभक्ति का प्रयोग करना है, यानी कि यहाँ पे तृतीया विभक्ति करण कारक होता है और से के द्वारा जिस चीज़ से हम अपना कार्य करते हैं, जो चीज़ जो है, जो वस्तु या जो भी चीज़ हमारे कार्य में सहायक होती है, जैसे पढ़ने में पुस्तक सहायक है और लिखने के लिए कलम सहायक है, जाने के लिए यान है, बस यान है, रेल यान है, ये सब हमें हमारे कार्य में सहायता करता है। तो ये इन सब में तृतीया विभक्ति का प्रयोग होता है। तो यहाँ पे हम लोग तृतीया विभक्ति का प्रयोग करेंगे। जैसे एक यहाँ पे यथा, यथा का अर्थ होता है जैसे, व्योमः मित्रेण सह गच्छति, व्योमः नाम है ये, व्योमः ये अकारांत पुल्लिंग का नाम है। व्योमः मित्रेण सह, मित्रों के साथ, यहाँ पे सह शब्द आया है और सह शब्द का अर्थ होता है साथ। एक स लिख के विसर्ग होता है, ये इसमें कोई भी आ, किसी को भी संदेह नहीं होना चाहिए। तो अभी हम लोग करने जा रहे हैं पांचवा प्रश्न, तो यहाँ पांचवा प्रश्न का हेडिंग डालेंगे और इसमें जो है एक जो सह आता है उसका अर्थ होता है, सह का अर्थ होता है साथ, सह का अर्थ होता है वह। यहाँ पर अकारांत पुल्लिंग शब्द में सह का वह अर्थ होता है और जो स और ह लिखकर लिखते हैं इसका अर्थ होता है साथ, और इसमें तृतीया विभक्ति होती है। तो इस तरह से हम लोग यहाँ पर शुरू करते हैं। तो मित्रेण सह, सह का अर्थ होता है साथ, और इस सह शब्द के योग में तृतीया विभक्ति होती है, तो इसीलिए मित्रेण शब्द में तृतीया विभक्ति है। तो अब यहाँ पे हम लोग पहला पढ़ेंगे, व्योमः मित्रेण सह गच्छति, और मित्र शब्द लिखा है, मित्र के साथ जाता है, सह का अर्थ है साथ जाता है, तो यहाँ पे साथ जाता है इस अर्थ में तृतीया विभक्ति का प्रयोग हुआ है और मित्र से मित्रेण पद बन गया है, तृतीया विभक्ति एक वचन में। और अब इसी तरह से हम लोग क वाला करेंगे, बालकाः सह पठन्ति बालिका। तो यानी कि बालकाः लड़कों के साथ, सह शब्द आया है फिर, सह मतलब साथ, लड़कों के साथ लड़कियां पठंती, पठंती मतलब पढ़ती हैं। तो यहाँ पे हम लोगों को लड़कियां पढ़ती हैं, साथ शब्द है तो हमें तृतीया विभक्ति का प्रयोग करना है बालिका में। तो यहाँ पे हो जाएगा बालिकाभिः। तो बालिकाभिः, बालिका शब्द से यहाँ पे बन जाएगा बालिकाभिः, ये तृतीया विभक्ति बहुवचन का रूप है। तो बालिकया बालिकाभ्याम बालिकाभिः। तो अब हम लोग यहाँ पर प्रयोग करेंगे तडागः। तडागः मतलब तालाब, कमलैः कमलों से, विभाति, विभाति मतलब सुंदर लगते हैं, शोभा पाते हैं। तो तडागः यानी कि तालाब, कमल शब्द है, कमलैः यानी कि कमलों से, तो यहाँ पे कमलैः शब्द आ जाएगा, कमलैः, कमलैः शब्द आ जाएगा। कमलैः यानी कि कमलों से, ये बहुवचन का रूप है तृतीया विभक्ति का। कमलैः, कमल कहते हैं कमल के फूल को, और यहाँ पे बहुवचन का, तालाब में एक कमल से तो सुंदरता बढ़ती नहीं है, तो यहाँ पे बहुवचन का प्रयोग करेंगे कमलैः। तो कमलों से विभाति मतलब सुशोभित हैं, सुंदर लगते हैं। अब है ग अहम अपि। अहम अपि मतलब मैं भी, खेलामि खेलूंगा। तो कंदुक शब्द है, तो यहाँ पे कंदुक शब्द में हम तृतीया विभक्ति एक वचन का प्रयोग करेंगे गेंद से। तो अहम अपि मैं भी, कंदुकेन गेंद से, खेलने में सहायक करे, करेगा गेंद। तो यहाँ पे हम लोग तृतीया विभक्ति लगा देंगे तो कंदुकेन बन जाएगा। कंदुकेन यानी कि गेंद से जो है वो खेलामी खेलूंगा। और अब हम लोग घ करेंगे अश्वाह। अश्वाह यानी घोड़े, सह धावंती साथ दौड़ते हैं, तो घोड़े घोड़ों के साथ दौड़ते हैं, यहाँ सह का प्रयोग है, इसलिए अश्व शब्द में तृतीया विभक्ति बहुवचन लग जाएगा, अश्वैः हो जाएगा। अश्वैः घोड़ों के साथ, सह मतलब साथ दौड़ते हैं। और अंतिम है इसमें कि मृगाः सह चरन्ति। मृगाः मतलब हिरन, बहुत से हिरन के साथ चरते हैं। तो यहाँ पे मृगा, मृग शब्द दिया है, तो हिरन हिरनों के साथ चरते हैं, तो यहाँ पर भी मृग शब्द से मृगैः हो जाएगा, मृगैः।
तो ये जो है ये तृतीया विभक्ति लगाने के बाद ये खाली जगह में ये शब्द भरे जाएंगे और वाक्य पूरा हो जाएगा भरने से। और इसके बाद जो है वो हम लोग आ, ये छठा यहाँ पे प्रश्न है जिसमें एक छोटा चक्र बना है, उसके बाद और तीन चक्र बने हुए हैं, पूरे चार छोटा सर्कल है, फिर उसके बड़ा है, फिर उससे बड़ा है, फिर उससे बड़ा है। तो इस तरह से चार जो है वो और बीच में केंद्र में एक नाम लिखा हुआ है। तो प्रश्न छः और सात हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे, अगले वीडियो में पूरा करेंगे। तो आज तक के लिए प्रश्न एक से पाँच तक सभी बच्चे अपनी उत्तर पुस्तिका में, संस्कृत की कॉपी में पूरा करेंगे। तो दो प्रश्न जो बचे हुए हैं उसे हम लोग अगले वीडियो में पूरा करेंगे, उसके बाद फिर हम लोग नया पाठ शुरू करेंगे। तो सभी बच्चे इसे ध्यान से अपनी पुस्तिका में, कार्य पुस्तिका में पूरा करेंगे। तो सभी बच्चों को धन्यवाद।